नमस्कार, GORAKHPUR NEWS में आपका स्वागत है। मैं पूजा वर्मा।
मुख्यमंत्री योगी आदित्याथ ने निर्देश दिया है कि प्रत्येक जनपद में संक्रामक रोग के लिए एक प्रयोगशाला स्थापित की जाए। इसके लिए चिकित्सा शिक्षा विभाग और स्वास्थ्य विभाग द्वारा कार्य योजना बनाई जाए। उन्होंने आदेश दिया है कि महाराष्ट्र, गुजरात, नई दिल्ली, पंजाब और अन्य प्रदेशों से जो लोग आ रहे हैं, इसके अतिरिक्त यदि नॉर्थ ईस्ट, असम, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना या किसी अन्य राज्य से भी ट्रेन भेजने की मांग आती है तो उसकी भी पूर्ति की जाए। उक्त जानकारी मंगलवार को यहां लोक भवन में कोरोना वायरस के संबंध में किए गए प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपर मुख्य सचिव गृह अवनीश कुमार अवस्थी और प्रमुख सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद ने पत्रकारों को दी। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री ने समीक्षा के दौरान निर्देश दिया है कि यूपीएसआरटीसी की बसों का प्रवासी कामगार और श्रमिकों को बाहर प्रदेशों से लाने में शत प्रतिशत उपयोग किया जाए। उन्होंने बताया कि यूपीएसआरटीसी देश में बसों का सबसे बड़ा बेड़ा है। इसके साथ ही उन्होंने निजी बसों का भी प्रयोग कर प्रवासी श्रमिक और कामगारों को लाने का निर्देश भी दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि उत्तर प्रदेश में जो भी ट्रेन लाई जा रही है उनका खर्चा प्रदेश सरकार वहन कर रही है और प्रवासी कामगारों और श्रमिकों को कोई भुगतान नहीं करना पड़ रहा है। अपर मुख्य सचिव गृह ने बताया कि अब तक लगभग छह सौ छप्पन ट्रेनों में से आठ लाख बावन हजार हमारे प्रवासी कामगार और श्रमिक प्रदेश आ चुके हैं। इसके अलावा मंगलवार को ही लगभग इक्यासी ट्रेन और आएगी, यानी कुल मिलाकर 914 ट्रेन यह प्रदेश में आ चुकी है और यह आने वाली है। इतनी ट्रेनों को स्वीकृति दी जा चुकी है। इन 914 ट्रेनों में लगभग ग्यारह लाख अस्सी हजार प्रवासी श्रमिक और कामगार आ रहे हैं। मुख्यमंत्री ने निर्देश देते हुए कहा कि ट्रेन संचालन के समय सोशल डिस्टेंसिंग का पालन अवश्य किया जाए, पर्याप्त मात्रा में पानी और भोजन की व्यवस्था की जाए। अपर मुख्य सचिव गृह ने कहा कि होम क्वारंटाइन में भेजने के समय राशन का पैकेट दिया ही जा रहा है। यह एक ऐसी व्यवस्था है जो पूरे देश में नायाब है। एक बहुत ही बड़ी जिम्मेदारी है जिसको प्रदेश सरकार निभा रही है। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री का सख्त निर्देश है कि एक भी व्यक्ति खाद्यान्न के पैकेट के बिना घर ना जाए। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन चार की शुरुआत हो चुकी है और हमारी पूरी कोशिश है कि जहां एक ओर आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा जा, बढ़ाया जा सके, वहीं दूसरी ओर संक्रमण फैलने से भी रोका जाए। मुख्यमंत्री ने एक बार फिर अपील करते हुए कहा कि कोई भी व्यक्ति पैदल ना चले और पूरे देश में जहां भी उत्तर प्रदेश का नागरिक होगा उसे निःशुल्क प्रदेश वापस लाया जाएगा। मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया है कि हाईवे और एक्सप्रेसवे के साथ बाकी जग, बाकी जगहों पर फुट पेट्रोलिंग की जाए, हाईवे पर हाईवे पेट्रोलिंग की जाए। उन्होंने निर्देश दिया है कि गाइडलाइंस के अनुसार टेस्टिंग लैब संचालित हो और किसी भी टेस्टिंग लैब में कोई गड़बड़ी पाए जाने पर जांच की जाए।
अपर मुख्य सचिव गृह ने बताया कि अब तक 225 लाख क्विंटल गेहूँ का क्रय हो चुका है। उन्होंने कहा कि नए निर्देश के अनुसार हॉटस्पॉट क्षेत्रों के बाहर औद्योगिक गतिविधियों को शुरू करने की अनुमति दी गई है। अपर मुख्य सचिव ने बताया कि प्रदेश भर में आज 578 हॉटस्पॉट हैं, जिसमें सात लाख अट्ठाईस हज़ार मकान हैं और लगभग बयालीस लाख लोग इन हॉटस्पॉट क्षेत्रों में रहते हैं। हॉटस्पॉट के लिए जो नई गाइडलाइंस जारी हुई है, उनमें पुनः इस बात पर बल दिया गया है कि प्रत्येक हॉटस्पॉट पर केवल स्वास्थ्य विभाग का कार्य, डोर स्टेप डिलीवरी का कार्य, सुरक्षा और स्वच्छता का कार्य ही होगा। इसके अलावा किसी और तरह की गतिविधियों पर रोक रहेगी। प्रिंटिंग प्रेस, ड्राई क्लीनर को खोलने की अनुमति दी गई है। ग्रामीण क्षेत्रों में जहां कंटेनमेंट जोन नहीं है, वहां दुकानें खुलेंगी। छोटे कस्बों में दुकानें खुलेंगी। शहरी क्षेत्रों में व्यापार मंडल के साथ जिलाधिकारी और जिला प्रशासन संवाद बनाकर कहां-कहां दुकानें कब-कब खुलेंगी तय करेंगे। ये निर्देश कल दिए गए हैं। कल कुल 6,870 नमूनों की जांच की गई और छह सौ तिरानवे पूल टेस्ट किए गए, जिसमें 48 पूल पॉजिटिव पाए गए। प्रमुख सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद ने बताया कि विगत 24 घंटे में दो सौ सैंतीस केस सामने आए हैं। आइसोलेशन वार्ड में इस समय एक हज़ार नौ सौ चौंसठ लोग हैं जो विभिन्न अस्पतालों में अपना इलाज करवा रहे हैं। कल कुल 6,870 नमूनों की जांच की गई और छह सौ तिरानवे पूल टेस्ट किए गए, जिसमें 48 पूल पॉजिटिव पाए गए। उन्होंने कहा कि प्रदेश में लॉजिस्टिक की स्थिति सही है। प्रदेश में PPE kit, sanitizer, mask, infrared thermometer आदि पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। उन्होंने बताया कि अब तक आशा वर्कर्स के द्वारा चार लाख पचहत्तर हज़ार आठ सौ बारह लोगों का सर्वेक्षण किया गया है, जिसमें से पाँच सौ पैंसठ लोग में लक्षण पाए गए हैं। इन पाँच सौ पैंसठ में से 117 लोगों की रिपोर्ट हमारे पास आई है। इन 117 लोगों में से 26 पॉजिटिव और इक्यानवे निगेटिव पाए गए हैं। प्रमुख सचिव स्वास्थ्य ने कहा कि आरोग्य सेतु ऐप का हम लगातार उपयोग कर रहे हैं और अब तक प्रदेश स्तर से बीस हज़ार सात सौ अड़सठ कॉल्स की जा चुकी है। प्रवासी कामगार और श्रमिकों में संक्रमण देखने को मिल रहा है। ग्राम निगरानी समिति और मोहल्ला निगरानी समिति के ऊपर संक्रमण को नियंत्रण करने का बहुत बड़ा दारो दारोमदार है। साथ ही इन समितियों को बाहर से आने वाले श्रमिक या कामगारों के होम क्वारंटाइन की सुनिश्चित करवाना चाहिए। उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि सर्वेलांस का काम लगातार चल रहा है और अब तक इक्यासी हज़ार छः सौ इक्यानवे में से छाछठ लाख पच्चीस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर घरों का सर्वेक्षण करवा लिया गया है, जिसमें कुल मिलाकर तीन करोड़ तीस लाख संतानवे हज़ार चार सौ पचासी लोगों का सर्वेक्षण हुआ है। उन्होंने कहा कि कोरोना के लिए अब तक कोई वैक्सीन नहीं है, ना ही इसके लिए कोई अभी तक दवा आ सकी है, इसलिए सतर्क रहकर ही हम इस बीमारी से लड़ सकते हैं और इसे हरा सकते हैं।